हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Rachna study point पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं उत्तराखंड सामान्य ज्ञान से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए वेरी हेल्पफुल और इम्पोर्टेंट रहेंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमने आपके लिए रखे हुए हैं बीस हिंदी के महत्वपूर्ण प्रश्न, बीस उत्तराखंड के और बीस जीएस के महत्वपूर्ण प्रश्न। तो दोस्तों, शुरू करते हैं। सबसे पहले हम हिंदी के महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। इसमें हमने ज़्यादा हिंदी साहित्य से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न लिए हुए हैं। तो हिंदी के प्रश्नों को सबसे पहले डिस्कस करते हैं। तो हिंदी का पहला प्रश्न है आपका, अंग्रेजी भाषा को भारत में शिक्षा के माध्यम से आरंभ किया गया। तो ये किया गया लॉर्ड मैकाले द्वारा। दूसरा प्रश्न है आपका, हिंदी का आदि कवि किसे माना जाता है? हिंदी का आदि कवि स्वयंभू को माना जाता है। तीसरा प्रश्न है, हिंदी का प्रथम उपन्यास कौन सा है? परीक्षा गुरु हिंदी का प्रथम उपन्यास है और इसके जो रचनाकार हैं वो है आपके श्रीनिवास दास वमत। चौथा प्रश्न है, हिंदी का प्रथम एकांकी कौन सा है? एक घूंट हिंदी का प्रथम एकांकी है और इसके जो रचनाकार हैं वो हैं आपके जयशंकर प्रसाद। जयशंकर प्रसाद की रचना है आपकी एक घूंट। पांचवा प्रश्न है, हिंदी का प्रथम पत्र कौन सा है? तो ये आप सभी को मालूम ही होगा, उदंड मार्तंड हिंदी का प्रथम पत्र है। छठा प्रश्न है, हिंदी की प्रथम पत्रिका कौन सी है? तो संवाद कौमुदी हिंदी की प्रथम पत्रिका है और इसके जो संपादक थे वो थे आपके राजा राम मोहन राय, राजा राम मोहन राय, ठीक है, ये भी आपने याद रखना है। सातवां प्रश्न है, हिंदी की वर्णमाला में कितने स्वर व कितने समस्वर होते हैं? तो हिंदी की वर्णमाला में ग्यारह स्वर व तैंतीस समस्वर होते हैं। आठवां प्रश्न है, हिंदी के किस समाचार पत्र में खड़ी बोली को मध्य देशीय भाषा कहा गया है? तो ये कहा गया है आपका बनारस अखबार में। नेक्स्ट है, हिंदी के प्रथम कवि कौन है? सिद्ध सरहप्पा हिंदी के प्रथम कवि हैं। दसवां प्रश्न है, हिंदी के प्रथम गद्यकार कौन है? लल्लू लाल हिंदी के प्रथम गद्यकार हैं। ग्यारहवां प्रश्न है, हिंदी के सर्वप्रथम गीत लेखक कौन है? विद्यापति हिंदी के सर्वप्रथम गीत लेखक हैं। हिंदी के सर्वप्रथम दैनिक समाचार पत्र कौन सा है? सुधा वर्षण हिंदी का सर्वप्रथम दैनिक समाचार पत्र है। तेरहवां प्रश्न है आपका, हिंदी के सर्वप्रथम प्रकाशित पत्र का नाम क्या है? तो यह आपका उदंड मार्तंड। चौदहवां प्रश्न है, अजंता की गुफाएं किस धर्म से संबंधित हैं? तो यह है आपकी बौद्ध धर्म से संबंधित और यह स्थित है आपकी महाराष्ट्र में, ठीक है।
महाराष्ट्र में। नेक्स्ट है, अटल बिहारी वाजपेयी हिंदी विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है आपका भोपाल, मध्य प्रदेश में। सोलह प्रश्न है, अतीत के चलचित्र किस की रचना है या अतीत के चलचित्र के रचयिता कौन है? तो ये आपकी महादेवी वर्मा। नेक्स्ट है, अपभ्रंश का वाल्मीकि किसे कहा जाता है? स्वयंभू को अपभ्रंश का वाल्मीकि कहा जाता है। अठारहवां प्रश्न है, अपभ्रंश भाषा के प्रथम व्याकरणाचार्य कौन थे? तो ये थे आपके हेमचंद्र। उन्नीसवां प्रश्न है, अपभ्रंश में कृष्ण काव्य के प्रणेता कौन है? तो ये थे आपके पुष्पदंत पुष्पदंत, ठीक है। तो बीसवां प्रश्न है आपका, अबला जीवन हाय तुम्हारी यही कहानी, आंचल में है दूध और आँखों में है पानी, उपयुक्त पंक्तियों किस काव्य की हैं? तो ये है आपकी यशोधरा काव्य की। तो दोस्तों ये थे आपके हिंदी के बीस महत्वपूर्ण प्रश्न। इसके बाद हम देखेंगे उत्तराखंड से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को। तो उत्तराखंड का आपका पहला प्रश्न है, उत्तराखंड के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो उत्तराखंड के प्रथम मुख्यमंत्री थे आपके नित्यानंद स्वामी। दूसरा प्रश्न है, प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री कौन थे? तो जो निर्वाचित थे वो थे आपके नारायण दत्त तिवारी। नेक्स्ट है, उत्तराखंड के प्रथम एडवोकेट जनरल के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? तो ये किया गया था सुधांशु धूलिया को। तीसरा प्रश्न है, कौन से क्षेत्र को कुमाऊं का बारदोली कहा जाता है? तो सल्ट क्षेत्र को कुमाऊं का बारदोली कहा जाता है। गढ़वाल की बात करें तो गुजड़ू को गढ़वाल का बारदोली कहा जाता है। नेक्स्ट है, अशोककालीन शिलालेख राज्य के किस स्थान पे है? तो यह है आपका कालसी में, ठीक है, और कालसी स्थित आपका देहरादून में। नेक्स्ट है, कालिदास ने अभिज्ञान शकुंतलम की रचना पौड़ी स्थित कण्वाश्रम में की थी। यह किस नदी के तट पर स्थित है? तो कण्वाश्रम स्थित है आपका मालिनी नदी के तट पर, ठीक है। नेक्स्ट है, चिपको आंदोलन के प्रणेता कौन थे? सुंदरलाल बहुगुणा चिपको आंदोलन के प्रणेता थे। सातवां प्रश्न है, उत्तराखंड में मैती आंदोलन का उद्देश्य क्या था? वृक्षारोपण को बढ़ावा देना उत्तराखंड में मैती आंदोलन का उद्देश्य था। मैती आंदोलन की शुरुआत उन्नीस सौ छियानबे में कल्याण सिंह रावत द्वारा की गई थी, ठीक है। आठवां प्रश्न है, उत्तराखंड का प्रथम उल्लेख किस वेद में मिलता है? तो ये मिलता है आपका ऋग्वेद में। नौवां प्रश्न है, किस मुगल शहजादा ने श्रीनगर गढ़वाल में आश्रय लिया था? तो ये लिया था सुलेमान शिकोह ने, पृथ्वीपति शाह के यहाँ, ठीक है।
दसवां प्रश्न है, टिहरी गढ़वाल में ढांडक आंदोलन किससे संबंधित था? तो ये ढांडो, ढांडक आंदोलन संबंधित था मजदूरों से। ग्यारहवां प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य का सबसे बड़ा कागज़ कारखाना कहाँ स्थित है? तो ये कागज़ कारखाना स्थित है लाल कुआँ नैनीताल में। बारहवां प्रश्न है, उत्तराखंड में हुक्का क्लब स्थित है। तो हुक्का क्लब स्थित है अल्मोड़ा जनपद में। तेरहवां प्रश्न है, गढ़वाल पेंटिंग पुस्तक के रचयिता कौन है? गढ़वाल पेंटिंग पुस्तक के रचयिता हैं बैरिस्टर मुकुंदी लाल। चौदहवां प्रश्न है, प्रसिद्ध गुफा शैलचित्र स्थल लाखुडियार कहाँ स्थित है? तो स्थित है अल्मोड़ा में सुयाल नदी के तट पर। पंद्रहवां प्रश्न है उत्तराखंड का आपका, अल्मोड़ा कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष हुई? 1912 में अल्मोड़ा कांग्रेस की स्थापना हुई। सोलहवां प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य की स्थापना कब हुई? 9 नवंबर 2000 को उत्तराखंड राज्य की स्थापना हुई। सत्रहवां प्रश्न है, उत्तराखंड की किस महिला को बैडमिंटन क्वीन के नाम से जाना जाता है? तो ये जाना जाता है आपका मधुमिता बिष्ट को बैडमिंटन क्वीन के नाम से। नेक्स्ट है, उत्तराखंड के किस शहर को पहाड़ों की रानी के नाम से जाना जाता है? पहाड़ों की रानी के नाम से जाना जाता है मसूरी को। और अगर राजा पूछे तो वो जाना जाता है आपका चकराता को। ठीक है, चकराता को दोनों आपके देहरादून में ही आते हैं। नेक्स्ट है, उत्तराखंड में लीची नगर नाम से प्रख्यात है। तो लीची नगर नाम से प्रख्यात है देहरादून। उत्तराखंड का बीसवां और आखिरी प्रश्न है, उत्तराखंड में छोटा कश्मीर नाम से प्रख्यात है। तो छोटा कश्मीर नाम से प्रख्यात है पिथौरागढ़। तो दोस्तों ये हमने उत्तराखंड के आपके 20 महत्वपूर्ण प्रश्न डिस्कस किए। अब देखेंगे जीएस से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। तो जीएस का पहला प्रश्न है आपका, गिद्धा और भांगड़ा किस राज्य के लोक नृत्य हैं? तो गिद्धा और भांगड़ा है आपके पंजाब राज्य के लोक नृत्य। ठीक है। तेईसवां प्रश्न है, टेलीविज़न का आविष्कार किसने किया? टेलीविज़न का आविष्कार किया जॉन लोगी बेयर्ड ने। नेक्स्ट है, भारत की पहली महिला शासिका कौन थी? तो ये थी रजिया सुल्तान। और अगर भारत की पहली मुस्लिम महिला शासिका पूछे तो वो भी थी आपकी रजिया सुल्तान। और ये गुलाम वंश की शासिका थी। ठीक है, ये भी आपने याद रखना, गुलाम वंश की। नेक्स्ट है, मछली किसकी सहायता से सांस लेती है? तो ये लेती है गलफड़ों से। नेक्स्ट है, इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया? तो ये दिया था आपका भगत सिंह ने। छब्बीसवां प्रश्न है, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ, कहाँ हुआ था? तो यह हुआ 1919 में अमृतसर में।
सत्ताईसवां प्रश्न है, उन्नीस सौ उनचालीस में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की? तो उन्होंने की थी आपकी फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना। अट्ठाईसवां प्रश्न है, पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? लाला लाजपत राय को पंजाब केसरी के नाम से जाना जाता है। उनतीसवां प्रश्न है, सांडर्स की हत्या किसने की थी? तो सांडर्स की हत्या की थी भगत सिंह ने। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह में किसने अपना बलिदान सबसे पहले दिया? तो ये दिया था मंगल पांडे ने। नेक्स्ट है, भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? तो महिला राज्यपाल थी सरोजनी नायडू। बत्तीसवां प्रश्न है, इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष थे आपके व्योमेश चंद्र बनर्जी। ठीक है। नेक्स्ट है, तैंतीसवां प्रश्न है, भारत में ब्रिटिश साम्राज्य के संस्थापक कौन था? तो भारत में ब्रिटिश साम्राज्य का संस्थापक था रॉबर्ट क्लाइव। चौंतीसवां प्रश्न है, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को क्या कहते हैं? तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को कहते हैं आपका शुष्क बर्फ। पैंतीसवां प्रश्न है, राष्ट्रीय मानसिक विकलांग संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है आपका हैदराबाद में। नेक्स्ट है, किस देश ने पर्यावरण संरक्षण के लिए ग्रीन आर्मी को प्रारंभ किया था? तो ये क्या था आपका ऑस्ट्रेलिया ने। नेक्स्ट है, ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? राजा राम मोहन राय द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट है, स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? मूल शंकर स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम था। नेक्स्ट है, वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया? तो ये नारा दिया था दयानंद स्वामी ने, वेदों की ओर लौटो। चालीसवां प्रश्न है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? तो रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी स्वामी विवेकानंद ने। नेक्स्ट है, वास्कोडी गामा भारत कब आया? तो वास्कोडी गामा भारत आया था आपका चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में। और आज का आखिरी प्रश्न है, वास्कोडी गामा कहाँ का रहने वाला था? तो ये रहने वाला था आपका पुर्तगाल का। तो दोस्तों ये थी आपकी आज की वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो एक लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर दीजिए और ऐसी वीडियो के लिए बने रहिए हमारे चैनल के साथ। Okay, thank you.